हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल शिव पुराण पर। आज के वीडियो में हम सतगुरु Pradeep Mishra ji द्वारा बताए गए शिव पुराण के महा उपायों के बारे में बात करेंगे, जो खराब से खराब भाग्य को चमकाने की ताकत रखते हैं। शिव भक्ति से बढ़कर संसार में कुछ भी कल्याण प्रदान करने वाला नहीं है। जो शिवजी का भक्त होता है वो बिना विधि विधान के शिव भक्ति करता है और संसार के सभी सुखों को पा जाता है। और जो विधि विधान से शिवजी की भक्ति करता है उसकी तो बात ही क्या है। आज के वीडियो में हम उन्हीं उपायों को बता के बारे में बात करेंगे जिनको करने से हम धन धान्य और जीवन में खुशहाली पा सकते हैं। आइए जानते हैं उन्हीं उपायों के बारे में। पर उससे पहले जो बंधु मेरे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें और पास में बने बेल बटन को दबाना भी ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। नंबर वन, शिव पुराण में बताया गया है कि शिवलिंग की पूजा करते समय साधक को शिवलिंग के दक्षिण की तरफ बैठना चाहिए और मुंह उत्तर की तरफ होना चाहिए। इससे पूजा का फल बहुत जल्दी मिलता है। जो साधक मिट्टी के शिवलिंग बनाकर नियमित रूप से पूजा करते हैं वो शिव को बहुत प्रिय होते हैं और भगवान शिव इनके सभी दुखों को हर लेते हैं। नंबर दो, शिव पुराण में बताया गया है कि व्यक्ति को मनोकामना पूर्ति के लिए पांच सोमवार पशुपतिनाथ जी के उपवास रखने चाहिए। इस व्रत में शिवजी की सुबह और शाम पूजा की जाती है। मान्यता है कि जो व्यक्ति श्रद्धा भक्ति से इस व्रत को करता है उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। नंबर तीन, शिव पुराण में बताया गया है कि जो शिव भक्त भोलेनाथ के पंचाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप करता रहता है और वो दो करोड़, पाँच करोड़, दस लोक करोड़ जाप कर लेता है तो वो शिव के समान हो जाता है, यानी कि उस पर शिव जी की विशेष कृपा होती है, वो शिव लोक में स्थान पाता है। ऐसे भक्तों के दर्शन करने पर भी लाभ मिलता है। ऐसे भक्त धरती में के तमाम सुख पा लेते हैं और उन्हें विष्णु, महेश और शिव तीनों के, ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों की कृपा मिलती है।
नंबर चार, शिव पुराण में लिखा है कि जीवन की विभिन्न प्रकार की समस्याओं को दूर करने के लिए हर दिन शिवलिंग पर जल के पात्र में काले तिल मिलाकर अभिषेक करना चाहिए। नंबर पाँच, शिव पुराण में बताया गया है कि शिव पूजा में कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, इससे जातक की इच्छाएं पूर्ण होती हैं। शिवजी का अभिषेक करने से आत्मा की शुद्धि होती है। शिवलिंग पर नैवेद्य अर्पण करने से आयु में वृद्धि होती है। शिवलिंग पर धूप दिखाने से धन की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पर दीप दीपक जलाने से ज्ञान की प्राप्ति होती है और पान अर्पित करने से समस्त भोगों की प्राप्ति होती है। नंबर छः, शिव पुराण में लिखा है कि जो लोग सुख सुविधाओं में वृद्धि की कामना करते हैं उन्हें हर दिन जल में जौ के दाने मिलाकर शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए। ऐसा करने से पितृ भी प्रसन्न होते हैं और उनका आशीर्वाद मिलता है। इसी के साथ गेहूं से बने चूरमा का भोग लगाना और गेहूं का दान करने से घर में सुख समृद्धि आती है। नंबर सात, शिवजी की पूजा में बिल्व पत्र का बहुत महत्व है, इसलिए शिवजी की पूजा में बिल्व पत्र जरूर रखें क्योंकि भोले बाबा इससे बहुत खुश होते हैं। नंबर आठ, शिव पुराण में बताया गया है कि भगवान शिव का अभिषेक गन्ने के रस से करने से भौतिक कामनाओं की पूर्ति होती है। ऐसे भक्तों को भोले बाबा रोग और दुख से निकालकर धन धान्य प्रदान करते हैं। साल की महाशिवरात्रि और हर महीने में आने वाली शिवरात्रि पर जो भक्त भोले बाबा का गन्ने के रस या गुड़ के पानी से अभिषेक करते हैं उन्हें धन वैभव और भौतिकी सुखों की प्राप्ति होती है। इसलिए धन वैभव और भौतिक सुखों की कामना करने वाले इन दोनों चीज़ों से शंकर जी का अभिषेक करें। नंबर आठ, शिव पुराण में कहा गया है कि शिव पूजा में बिल्व पत्र के साथ साथ हार श्रृंगार के फूलों का प्रयोग भी करना चाहिए। हार श्रृंगार यानी के पारिजात के फूलों को शिवलिंग पर चढ़ाने से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। नंबर नौ, शिवलिंग के अनुसार जो व्यक्ति प्रतिदिन जल में चावल डालकर शिवलिंग पर अर्पित करता है उसको बहुत अच्छा फल मिलता है। अगर रोज़ाना ऐसा संभव नहीं है तो प्रत्येक सोमवार को ऐसा करें। ऐसा करने से धन की प्राप्ति होती है, लेकिन ध्यान रखना है कि चावल टूटे हुए ना हों। नंबर दस, शिव पुराण के अनुसार शिवलिंग पर घी अर्पित करने से व्यक्ति का स्वास्थ्य अच्छा रहता है। अगर किसी को स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें चल रही हैं तो उनको स्वास्थ्य संबंधी उनको घी से शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलती हूँ एक अच्छी बात के साथ। हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।